आज किस लेक्चर के इंदर हम बात करेंगे अगर आप एक एजुकेशनल वेबसाइट बनाना चाहरें जिसके उपर आप एक कोर्स सेल करना चाहरें जैसे यूडमी है असलाम वेकुम आई होप खैरेट से होंगे आप सब लोग आज किस लेक्चर के इंदर हम बात करेंगे अगर आप एक एजुकेशनल वेबसाइट बनाना चाहरें जिसके उपर आप एक कोर्स सेल करना चाहरें जैसे यूडमी है उसी तरह के एक पुरा प्लाटफॉर्म डिजा लागेन अमेलेबल हैं देखते हैं कौन से प्लागेन है हमाज चुके हैं लैप टॉप स्क्रीन के उपर हमारे पास यहां पर जो फेमस प्लागेन वह राटफॉर्ड डैश के नाम से प्लागीन है जो के बहुत जाधा इंपोर्टर अबन भी यह यूज किया हूँ तो यहां पर हमारे पास उसका original plugin I don't know आ क्यों नहीं रहा learn dash मैं इसको जड़ा google करके देख लेगा तो अगर को प्लागिन आपको यहां से नहीं मिल रहा तो w plugin इस तरह से आप क्या कर सकते हैं सर्च कर सकते हैं वर्ड प्र सॉरी गूगल के उपर तो sometime उनके जो packages होते हैं उनकी website के उपर ही अवेलेबल होते हैं जैसे यह learn dash का option है यहां से आप उसको डावनोड कर सकते हैं और जो हमारे पास दूसरा plugin है वो है learn learn press right विस तरह के काफी सारे plugins है यह देखें वर्ड लैंप्रेस लमस तो इस तरह के और काफी सारे plugins भी यहां भी अवेलेबल है जिस तरह से यह content for multiple courses in learn press तो यहां भी काफी सारे plugins अविलेबल है तो learn press one of the most premise plugin है इस तरह का कोई भी educational website जिसको पर आप courses sell out करना चाहरे हैं अपने courses को design करके रखना चाहरे हैं जिस तरह से Udemy में आप यह course देख रहे हैं और तमाम functionality से इस तरह से बनाना चाहरे हैं develop करना चाहरे हैं तो आपको समझ आई होगे कि इस तरह से आप आप एजुकेशनल वेबसाइट या course selling website लाइक यूडेमी लेंडा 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 या Skillshare की तरह की website बना सकते हैं तो आई होप आपको समझ आई होगे मिलते हैं इंशलने नेक्स प्रेक्शियर के अंदर तिल देन keep learning keep exploring लाफिस